नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार पढ़ रहे हैं, वैचारिक पृष्ठभूमि। और इसमें हमने इससे पहले आपका हिंदी नवजागरण और भारतीय नवजागरण के बारे में पढ़ लिया था, लेकिन उससे पहले आप सब लोगों को बता दूं कि आज का जो दिन है वो भारतीय इतिहास में बहुत ही ऐतिहासिक दिन माना जाता है, क्योंकि आज के ही दिन 1931 में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया गया था। और भगत सिंह हर एक विद्यार्थी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आइडियल के रूप में हर एक जो युवा उस उनको मानते हैं। आप देखेंगे कि जब भगत सिंह को फांसी दी जा रही थी तो उससे पहले उनके हाथ में पुस्तक थी और ये मैसेज वो एक तरीके से देना चाहते थे और हमें वहाँ से उनसे ये चीज़ सीखने की ज़रूरत है कि उनके जो आखिरी शब्द भी यही थे, क्योंकि वो ज़िंदगी को आखिर तक जीना चाहते थे। और इसी के साथ ही जो आपके मुंशी प्रेमचंद जी हुए हैं, देखिए उन्होंने भी यही कहा था कि जिस दिन वो कुछ चीज़ लिखना डालें, क्योंकि वो साहित्यकार हैं, उनका काम क्या है, लिखना है, तो उस दिन अगर किसी दिन वो नहीं लिखते हैं तो उस दिन उन्हें रोटी खाने का भी कोई अधिकार नहीं है। और यही चीज़ भगत सिंह भी बता रहे थे अपने इनडायरेक्टली एक मैसेज कि आपकी मौत भले ही करीब क्यों ना हो, क्योंकि आपका जो मुख्य कार्य है वो क्या है, पढ़ाई करना है। क्योंकि उनका एक जो विचार है, देखिए कि विद्यार्थी का जो मुख्य कार्य है वो क्या है, पढ़ाई करना है, लेकिन देश और दुनिया में कौन सी घटनाएं घट रही हैं इसके बारे में भी हमें जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो Hindi Sahitya warta परिवार की तरफ से भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु और इन सब क्रांतिकारियों को एक नमन और शहीदों को सलाम पेश करते हैं। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और जान लेते हैं सबसे पहले खड़ी boli andolan के बारे में। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या लिखा गया है कि आपका जो खड़ी boli andolan है, हालांकि आप सब लोग जानते हैं कि खड़ी बोली का जो बोली क्षेत्र कौन सा है और किस अपभ्रंश से इसका जो है विकास हुआ है। तो इसका जो उद्भव माना जाता है वो शौरसैनी अपभ्रंश से माना जाता है, देखिए जिसका उत्तरी जो रूप माना जाता है। तो ये चीज़ें हैं। हालांकि खड़ी बोली के बारे में हमने विस्तार से जब हम आपका जो पहला यूनिट है उसके बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर अच्छे तरीके से इसको समझ लिया था खड़ी बोली के बारे में, क्योंकि इसके बोली क्षेत्र कौन कौन से हैं, किस अपभ्रंश से इसका विकास हुआ है, ये चीज़ें हैं। इससे महत्वपूर्ण चीज़ एक और है कि जो आपका खड़ी बोली है, देखिए इसका जो पूर्व का रूप माना जाता है, जो चौदहवीं शताब्दी से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक का जो समय है वो आपका हिंदी साहित्य में दक्षिणी हिंदी के रूप में माना जाता है। दक्षिणी हिंदी के रूप में जो खड़ी बोली गद्य का क्रमिक विकास माना जाता है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी पहले पता होनी चाहिए कि पहले इसका रूप क्या था चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक, या जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि उन्नीसवीं शताब्दी से पहले की जो बात कर रहे हैं वहाँ पर इसका विकास किस रूप में था, खड़ी बोली आपका जो दक्षिणी था उसके रूप में। तो दक्षिणी हिंदी के जो लेखक माने जाते हैं, देखिए जो प्रमुख और पहले जो लेखक थे उनका नाम ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, ख्वाजा जो बंदा निवाज गेसुदराज थे, और मिराजुल आशकीन जो इनकी प्रमुख रचना मानी जाती है, इसके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। हालांकि यहाँ पर पीपीटी के जरिए मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी आपको इस चीज़ की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि इसके बारे में विस्तार से आपने जानना है तो आप जो हिंदी साहित्य एवं भाषा का वस्तुनिष्ठ इतिहास पुस्तक है गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की, वहाँ पर अच्छे तरीके से इसको discuss किया गया है। जो आपका दक्षिणी हिंदी है उसके बारे में वहाँ पर आप देख लीजिएगा। और मुल्ला वजही और बहुत सारे अन्य जो दक्षिणी हिंदी के लेखक रहे हैं उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी वहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, अब हम खड़ी बोली आंदोलन की अगर बात करें, जो उत्तर भारत में खड़ी बोली गद्य की परंपरा का जो सूत्रपात माना जाता है वो मेनली आपका सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के आसपास से माना जाता है। लेकिन उसके बाद यहाँ पर, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे कि उन्नीसवीं शताब्दी के पहले से ही खड़ी बोली की रचनाएं मिलनी शुरू हो जाती हैं और खड़ी बोली का जो विकसित रूप है उसको किसको माना जाता है, हिंदी को माना जाता है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो आज हम हिंदी बोलते हैं उसका वो किसका विकसित रूप है, वो आपके खड़ी बोली का ही विकसित रूप माना जाता है। और उन्नीसवीं शताब्दी या खासकर आपका उन्नीस सौ के आसपास अठारहवीं से ही हम मान लेते हैं कि जो खड़ी बोली हिंदी है उसका विकास माना जाता है। चौदहवीं शताब्दी की शुरुआत में अमीर खुसरो ने खड़ी बोली में पहेलियां रची और साहित्य लेखन में इसकी शुरुआत की है। तो देखिए, कई बार आप देखते हैं कि जो खड़ी बोली हिंदी का आविर्भाव किसने किया था, वो अमीर खुसरो ने माना है। कब? चौदहवीं शताब्दी में, और बारह सौ तिरपन के आसपास इनका जन्म हुआ है। देखिए, तो ये अमीर खुसरो के बारे में है। अमीर खुसरो को ही माना जाता है खड़ी बोली का प्रवर्तक, जो हिंदी साहित्य में सबसे पहले है ना। तो इन्होंने पहेलियाँ रची हैं आपकी खड़ी बोली में और साहित्य लेखन में इसकी शुरुआत इन्होंने ही की है, ऐसा माना जाता है। खड़ी बोली विकास काल में एक राष्ट्र एक भाषा की बात हो रही थी। तो यहाँ पर देखिए क्या माना जाता है कि एक ही बोली और एक राष्ट्र की बात यहाँ पर की गई है। इसमें आप देखते हैं कि आपके जो राजा शिव प्रसाद सिंह हैं, राजा लक्ष्मण सिंह हुए हैं, उनके योगदान को भी इसमें गिना जाता है। तो इस चीज़ को जानने के लिए आप, अगर आपके पास रामचंद्र तिवारी की पुस्तक है तो उसमें आप देखिएगा, उसमें इन्होंने विस्तार से इस चीज़ को समझा है कि उन्होंने क्या-क्या योगदान इनका रहा है। आगे देखिए कि उन्नीसवीं शताब्दी के बाद फोर्ट विलियम कॉलेज ने खड़ी बोली आंदोलन में अहम भूमिका अदा की है। तो देखिए, खड़ी बोली हिंदी के जो आंदोलन में बहुत ज़्यादा योगदान किसका माना जाता है, वो फोर्ट विलियम जो कॉलेज है उसका माना जाता है, जिसकी स्थापना कब हुई थी, अठारह सौ ईस्वी में हुई थी। और किसने की थी, लॉर्ड वेल्जली ने की थी। हालांकि विस्तार से हम इसके बाद का जो लेक्चर है हमारा उसको हम फोर्ट विलियम कॉलेज के ऊपर ही रखने जा रहे हैं कि आपका जो हिंदी है और फोर्ट विलियम कॉलेज, ये वाला लेक्चर हम एक कंप्लीट इसके ऊपर करेंगे। यहाँ पर मेनली हम खड़ी बोली आंदोलन के बारे में ही पढ़ रहे हैं। तो नेक्स्ट देखिए कि जॉन गिलक्राइस्ट के प्रतिनिधित्व में लल्लू जी लाल ने प्रेम सागर और सदल मिश्र ने नासिकेतोपाख्यान की रचना की। तो इन दो महत्वपूर्ण रचनाओं को माना जाता है कि ये जो आपकी महत्वपूर्ण जो दो रचनाएं मानी जाती है, प्रेम सागर और नासिकेतोपाख्यान, इनकी रचनाकार जो हैं लल्लू लाल जी और सदल मिश्र रहे हैं। इनका भी महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है खड़ी बोली आंदोलन में, जिनका संबंध किससे था? फोर्ट विलियम कॉलेज से था। और इन दो जो आपके ये रचनाकार हुए हैं इनसे माना जाता है कि खड़ी बोली गद्य का जो प्रवर्तन माना जाता है। ठीक है, लेकिन इसमें विद्वानों में मतभेद हैं, आगे हम वो चीज़ भी देखेंगे। चलिए अब हम देख लेते हैं कि ये तो थे आपके जो फोर्ट विलियम कॉलेज में जिन्होंने खड़ी बोली का प्रचार प्रसार किया। अब है देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज के बाहर मुंशी सदासुख लाल, जिनका नियाज के नाम से जो शुमार हुए हैं, इन्होंने एवं इंशाअल्लाह खां जिन्होंने रानी केतकी की कहानी लिखी थी, इनका नाम गद्य लेखकों के रूप में विख्यात है। तो देखिए दो जो प्रमुख नाम थे वो थे फोर्ट विलियम कॉलेज में, जो किससे किसके प्रतिनिधित्व में जिन्होंने काम किया, वो किया जॉन गिलक्राइस्ट की प्रतिनिधित्व में। ठीक है, लल्लू लाल और सदल मिश्र। लेकिन यहाँ पर जो फोर्ट विलियम कॉलेज के बाहर हुए हैं सदासुख लाल नियाज एवं मुंशी इंशाअल्लाह खां। ठीक है, तो ये क्या है, गद्य लेखकों के रूप में विख्यात हुए हैं। कई बार आप देखते हैं कि इनमें से पूछा ये जाता है कि किनका संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से था और किनका नहीं है, तो इस चीज़ के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। अगली जो लाइन है देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है कि खड़ी बोली गद्य परंपरा में इससे पहले चंद छंद वर्णन की महिमा। हालांकि जो आपकी पुस्तक है देखिए उपकार वाली, वहां पर ये सत्रहवीं सदी दिया गया है इसका समय, लेकिन ये पंद्रहवीं जो आपका माना जाता है 1570, सोलहवीं शती के आसपास का समय। ठीक है, चंद छंद वर्णन की महिमा। और इसके रचनाकार कौन है? गंग कवि हैं, जो आपका जो भक्तिकाल में हमने देखा था देखिए दरबारी काव्य, वहां पर हमने इसके बारे में विस्तार से बात की गई थी। जो आपके टोडरमल इत्यादि जितने भी रचना रचनाकार हुए हैं जो आपके दरबारी कवि आते हैं, ठीक है, रहीम, अब्दुल रहीम खाने खाना जिनका नाम है। तो यहाँ पर इस जो रचना लिखी है चंद छंद वर्णन की महिमा गंग कवि की, तो खड़ी बोली गद्य परंपरा में इससे पहले जो आपने इंशाअल्लाह खां वगैरह वगैरह पढ़े, इनसे पहले इस रचना का जिक्र होता है। इसके साथ ही साथ भाषा योग वशिष्ठ जो राम प्रसाद निरंजनी की है उसको भी माना जाता है। ठीक है, तो भाषा योग वशिष्ठ की रचना कब हुई है? ये आपका 1741 के आसपास मानी जाती है कि इसकी रचना हुई है। वह पद्म पुराण जो वचनिका है इसका भी नाम आता है खड़ी बोली गद्य की परंपरा में। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण रचनाएं हैं जो खड़ी बोली आंदोलन में अपनी अहम भूमिका अदा करती हैं। इनसे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, तो इसलिए आप इनको भी एक बार जरूर जरूर देख लीजिएगा। आगे देखिए खड़ी बोली गद्य के उद्भव के विषय में विद्वानों में दो राय हैं। तो देखिए जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि खड़ी बोली जो गद्य है उसके विकास में अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत हैं। George Grierson, R W Fraser, जो आपका नलिनी मोहन सान्याल आदि हैं, विद्वान हैं, इन्होंने क्या माना है, सदल मिश्र और लल्लूलाल को ये खड़ी बोली का आविष्कारक मानते हैं। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि खड़ी बोली का आविष्कारक सदल मिश्र और लल्लूलाल को किसने माना है या किसने नहीं माना है, ठीक है। तो जो आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुए हैं, देखिए ये गंग कवि को क्या मानते हैं, जो चंद छंद वर्णन की महिमा है इसको ये पहली रचना मानते हैं खड़ी बोली गद्य की। तो ये अलग अलग राय यहाँ पर रखी गई है अलग अलग विद्वानों के द्वारा। इसके पश्चात अब हम आगे देख लेते हैं खड़ी बोली आंदोलन के जो प्रमुख कवि और उनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं। हालांकि चार नाम मैंने आपको पहले बता दिए हैं, विस्तार से आपको ये कहाँ पर मिल जाएंगे ये वो आपको वहीं उसी जो आपको पुस्तक मैंने बताई थी आपकी जो वैसे तो सरस्वती पांडे की पुस्तक में बहुत अच्छे तरीके से दिया है, लेकिन इसके साथ ही साथ रामचंद्र तिवारी की पुस्तक में भी आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी विस्तार से। तो यहाँ जहाँ पर इनकी जो रचनाएं हैं, जो प्रमुख रचनाएं इन्होंने रची थी, कौन कौन सी चीज़ें उसमें महत्वपूर्ण हैं, वो चीज़ें आपको इसमें अच्छे से समझ समझा दी गई हैं, तो आप वहाँ से इनको अच्छे तरीके से देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सदल मिश्र के बारे में क्या कहा गया है कि सदल मिश्र जो इनकी रचना है, देखिए इनकी रचना नासिकेतोपाख्यान मानी जाती है और इस रचना पर जो ब्रज भाषा का प्रभाव देखने को मिलता है। तो हो सकता है सदल मिश्र से रिलेटेड आपको चार पांच पंक्तियां दे दी जाएं कि कौन सी इसमें से संगत है, कौन सी असंगत है, तो इस तरीके से प्रश्न बनता है। इसलिए इनको जो प्रमुख चीज़ है वो मैंने यहाँ पर रख दी है कि नासिकेतोपाख्यान में इन्होंने नचिकेता जो ऋषि है उसकी कथा का वर्णन इसमें किया गया है और इसका जो मूल माना जाता है देखिए यजुर्वेद में, और कथा रूप में जो विस्तार है वो कठोपनिषद एवं पुराणों में मिलता है। तो सदल मिश्र के बारे में इतनी सी जानकारी है। इसके अलावा सदल मिश्र ने और भी चीज़ें लिखी हैं, तो आप उन दो पुस्तकों से एक बार ज़रूर इसके इसको देखिएगा, है ना। जैसे इन्होंने अध्यात्म रामायण लिखी है देखिए, है ना, जिसमें आपका जो भाषा है देखिए सदल मिश्र की वो पूर्वीपन लिए हुए जो व्यवहारिक जो खड़ी बोली है उसको माना जाता है सदल मिश्र की जो भाषा है, है ना। आगे देखिए दूसरे जो महत्वपूर्ण नाम है लल्लू जी लाल। तो इनकी प्रसिद्ध रचना प्रेम सागर है। हालांकि प्रेम सागर के अलावा इन्होंने बहुत सारी रचनाएं लिखी हैं, जैसे सिंहासन बत्तीसी हो गया, बैताल पचीसी हो गया, शकुंतला नाटक, माधोनल, है ना, सभा विलास इत्यादि इत्यादि। जैसे ब्रजभाषा व्याकरण भी इन्होंने लिखा है। तो बहुत सारी रचनाएं इनकी रही हैं, लेकिन प्रसिद्ध जो रचना जो खड़ी बोली आंदोलन में मानी जाती है कि अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है वो कौन सी है, वो प्रेम सागर है। और इसकी रचना इन्होंने कहाँ से की है, श्रीमद् भागवत के दशम स्कंद के आधार पर की है। तो ये दो जो महत्वपूर्ण नाम हैं जो खड़ी बोली आंदोलन में हमेशा ही पूछे जाते रहे हैं और इन फ्यूचर भी पूछे जाते रहेंगे और अपना महत्व ये रखते ही हैं। नेक्स्ट है देखिए तीसरा जो महत्वपूर्ण नाम है ये है सदासुख लाल। तो सदासुख लाल जैसे ही हम बोलते हैं तो नियाज अपने आप ही हमारे मुंह से अनायासी निकल आता है, तो नियाज नाम से ही ये विख्यात थे। और इनकी जो प्रसिद्ध रचना मानी जाती है देखिए ये कौन सी थी, सुख सागर और श्रीमद् भागवत का हिंदी अनुवाद। ये माना जाता है कि जो सुख सागर है वो क्या है, आपका श्रीमद् भागवत का हिंदी अनुवाद माना जाता है।
तो इसमें जो विष्णु पुराण है उसका इसको आधार, उसके आधार पर इसकी रचना की गई है सुख सागर की। और जो आपका मुंशी सदासुख लाल थे, देखिए खड़ी बोली गद्य को आगे बढ़ाने में इनका भी महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। और इनकी एक प्रसिद्ध जो पंक्ति मानी जाती है कि रस्मो रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया। तो ये चीज़ आपने याद रखना है कि जो सदासुख लाल नियाज है उनकी ये प्रसिद्ध पंक्ति है कि रस्मो रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया है। नेक्स्ट है जो चौथा महत्वपूर्ण नाम है वो है इंशाअल्लाह खां। और इंशाअल्लाह खां की जो प्रसिद्ध रचना है रानी केतकी की कहानी है। और रानी केतकी की कहानी को ही हिंदी की प्रथम गद्य रचना या प्रथम गद्य कथा माना जाता है। तो ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पहली जो गद्य रचना किसको माना जाता है, तो ये रानी केतकी की कहानी है। और रानी केतकी की कहानी बहुत प्रसिद्ध रचना है। और इसका जो दूसरा नाम है देखिए वो कौन सी है, उदयभान चरित माना जाता है। और इसका जो समय माना जाता है 1803 ईस्वी के लगभग इसकी रचना मानी जाती है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण जो चार नाम हैं इन चारों नामों को आपको याद रखना है। और इनकी जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी है और रचना का दूसरा नाम क्या है, उसका आधार क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको विस्तार से बता दी हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एक बार जो आपके पास कोई भी पुस्तक है उनको आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट देखिए कि आधुनिक हिंदी को रूप देने का श्रेय इन चार लेखकों को ही जाता है। जो आपकी हम आज के समय में हिंदी बोलते हैं उसकी नींव किन लोगों ने डाली थी वो ये चार लोग माने जाते हैं। इसके पश्चात अब हम देख लेते हैं कि जो साहित्यिक भाषा के रूप में खड़ी बोली किस तरीके से हम देखते हैं। तो देखिए साहित्यिक भाषा के रूप में अगर हम बात करें तो 1900 में नागरी लिपि को अदालतों में प्रवेश मिला। तो ये पंक्ति या ये जो तथ्य है ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि कब से नागरी लिपि को अदालतों में प्रवेश मिला है, ये 1900 में मिला है। खड़ी बोली गद्य की अधिकता भारतेंदु युग से हुई है। आप देखते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो समय माना जाता है, देखिए अठारह सौ अठारह सौ जो पचास के आसपास उनका जन्म हुआ था, उसके पश्चात जो उनका युग रहा है उसमें अधिकतर जो आपका खड़ी बोली गद्य है उसका विकास देखने को मिलता है। और 1873 में भारतेंदु जी ने जो काल चक्र है देखिए उसमें नोट किया कि हिंदी जो है नई चाल में ढली है। तो ये पंक्ति कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि हिंदी नई चाल में ढली कब, 1873 ईस्वी में। और इसी वर्ष इनकी जो प्रसिद्ध पत्रिका आई थी हरिश्चंद्र मैगजीन, उसका आरंभ हुआ था। और इसके अलावा सरस्वती पत्रिका 1900 और हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग 1910 का विशेष योगदान भी माना जाता है। तो ये साहित्य के क्षेत्र में इस तरीके से हिंदी खड़ी बोली का विकास माना जाता है और निरंतरता के साथ चलता रहा। और आज के समय में जो हम हिंदी बोलते हैं वो इसी खड़ी बोली का विकसित रूप माना जाता है। तो ये जो प्रसिद्ध चीज़ें या प्रमुख चीज़ें थी खड़ी बोली के संबंध में और khadi boli andolan के संबंध में, ये सब चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण थी। और आप देखते हैं इसके साथ ही साथ स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में खड़ी बोली हिंदी का महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। तो एक बार फिर से आज के इस लेक्चर की यहीं पर समाप्ति करते हैं। आई होप आप सब लोगों को समझ आ गया होगा कि खड़ी बोली हिंदी के संबंध में कौन कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और कौन कौन से प्रमुख तथ्य हैं। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं मुझसे छूट गई हों, लेकिन आपके पास कोई भी पुस्तक होगी तो आप एक बार ज़रूर उन पुस्तकों को देखिए और कोई नया तथ्य है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और वहाँ पर हम बहुत सारे क्विज करते रहते हैं जो भी हम यहाँ पर लेक्चर रखते हैं। और साथ ही साथ आपकी जो ये पीपीटी हम यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाते हैं तो ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।